नमस्कार, आइए बात करते हैं राज्य की तमाम बड़ी खबरों की। CM bhajanlal Sharma का बड़ा ऐलान, आज राजस्थान में लागू हो गए नए नियम, किसानों के लिए भी बड़ी खबर। चलिए जानते हैं आज की तमाम बड़ी खबरें। राजस्थान में आज 22 सितंबर 2024 को मुख्यतः शुष्क मौसम जारी रहने की संभावना है। राज्य में बारिश की गतिविधियों में कमी होने के बाद से उमस से थोड़ी राहत है, लेकिन दोपहर की तेज धूप लोगों को परेशान कर रही है। वहीं पूर्वी राजस्थान में आज कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश की गतिविधियां दर्ज होने की संभावना है। साथ ही कुछ क्षेत्रों में जल्द ही ठंड की आहट देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग की माने तो आगामी सप्ताह में प्रदेश में कहीं भी भारी बारिश दर्ज होने की संभावना नहीं है, लेकिन अगले सप्ताह से एक बार फिर प्रदेश में बारिश का दौर देखने को मिल सकता है। मौसम विभाग के अनुसार 27 सितंबर 2024 से प्रदेश के कई जिलों में मध्यम से तेज बारिश दर्ज की जा सकती है। पिछले 24 घंटों में राज्य में कहीं कहीं पर हल्की से मध्यम वर्षा दर्ज की गई। वहीं पिछले 24 घंटों में राज्य में सर्वाधिक अधिकतम तापमान सैंतीस दशमलव चार डिग्री बाड़मेर में तथा सर्वाधिक न्यूनतम तापमान उनतीस दशमलव दो डिग्री फलोदी में दर्ज किया गया। वहीं राजस्थान में मानसून की गति धीमी पड़ने के बाद ठंड की आहट सुनाई देने लगी है। मौसम विभाग की माने तो अक्टूबर के आखिरी सप्ताह से राजस्थान में कड़ाके की ठंड पड़नी शुरू हो सकती है। वहीं इस बार राजस्थान में ठंड सारे रिकॉर्ड तोड़ सकती है। ऐसे में आगामी दिनों में तापमान में गिरावट होने की संभावना है, जिससे हल्की फुल्की ठंड का एहसास होना शुरू हो जाएगा। बीसलपुर बांध में पानी की आवक अब लगातार कम होती जा रही है। बांध में पानी की यही आवक रही तो उम्मीद जताई जा रही है कि अब कभी भी बीसलपुर बांध के सभी गेटों को बंद कर दिया जाएगा। बीसलपुर बांध में शनिवार शाम तक केवल एक ही गेट खुला हुआ था। यह गेट भी मात्र आधा मीटर तक खुला हुआ है। इस गेट से 3000 क्यूसेक पानी की निकासी की जा रही है। दरअसल त्रिवेणी नदी में पानी की आवक बहुत कम हो गई है। त्रिवेणी नदी इस समय तीन मीटर के गेज के साथ बह रही है। क्षेत्र में अभी बारिश नहीं हो रही है। मानसून भी विदाई की ओर से अग्रसर है। ऐसे में नदी में पानी की आवक लगातार कम ही होनी है। इधर बांध अपनी भराव क्षमता तीन सौ पंद्रह दशमलव पचास आर एल मीटर पूरा कर चुका है। वहीं बीसलपुर बांध से रोजाना पानी की सप्लाई की जा रही है। ऐसे में अब बांध का एक गेट भी बंद करने की तैयारी है। गेट बंद करने के तीन प्रमुख कारण हैं। पहला, नदी में आवक कम हो गई है। दूसरा, बारिश नहीं हो रही है और तीसरा, बांध से पानी की सप्लाई हो रही है। बीसलपुर बांध में छह सितंबर को गेट खोले गए थे। सुबह नौ बजे सायरन बजाया और ग्यारह बजे बांध के दो गेट खोल दिए गए। इसके बाद शाम पांच बजे तक चार गेट और खोले गए थे। बाद में बांध के अधिकतम छह गेट दो से तीन मीटर की हाइट से खोले गए थे। इस बार बीसलपुर बांध ने एक नया रिकॉर्ड बनाया। अब तक बांध के गेट छह बार खोले गए थे। हर बार बांध के गेट अगस्त माह में खुले हैं। पहली बार ऐसा हुआ कि बांध के गेट सितंबर माह में खुले हैं। पिछले काफी समय से अक्सर लोगों में दस रुपए के सिक्के को लेकर कंफ्यूजन चल रहा है। इसे लेकर भारत सरकार और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया समय समय पर अलर्ट करते रहते हैं। लेकिन आज भी नागौर के बाजारों में कई जगह इस कंफ्यूजन के कारण दस रुपए के सिक्के को लेने से दुकानदार इनकार करते हैं। दस रुपए का सिक्का एक भारतीय मुद्रा है। इसका चलन रोकना व आमजन से दूर करना बैंकिंग व्यवस्था को प्रभावित करना है। रिजर्व बैंक की गाइडलाइन व कानून में वित्तीय लेन देन बाधित करने के संदर्भ में कड़े प्रावधान है। दस के सिक्कों के लेन देन को नागौर के बाजार में निर्बाध रूप से बनाए रखना व्यापारियों व ग्राहकों का मौलिक अधिकार है। इसको लेकर पत्रिका ने बैंकिंग व विधिक एक्सपर्ट से बातचीत की। दरअसल कुछ लोग मानते हैं कि रुपए के सिक्के छपी दस लाइन वाला सिक्का ही असली है, जबकि पंद्रह लाइन वाला सिक्का नकली है। लेकिन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने खुद इसका सच बताया है। आरबीआई के मुताबिक भारत सरकार व भारतीय रिजर्व बैंक की तरफ से जारी विभिन्न आकार और डिजाइन के दस रुपए के सिक्के वैध मुद्रा हैं। कानूनी निविदा के रूप में इनका सभी लेन देन में इस्तेमाल किया जा सकता है। आरबीआई पहले भी कई बार इस बात को लेकर कंफ्यूजन दूर कर चुका है। सेंट्रल बैंक ने इसके लिए अपनी वेबसाइट पर नोट डाला हुआ है, जिसमें चौदह तरह के डिजाइन का सिक्कों का जिक्र किया गया है। वहीं एक आईवीआरएस टोल फ्री नंबर भी है, जिसमें दस रुपए के सिक्के से संबंधित जानकारी दी जाती है। आरबीआई का कहना है कि सभी तरह के सिक्के ठीक हैं और लोग उन्हें लेने से इनकार न करें। दस का सिक्का लेने से मना करने पर कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। शहरी क्षेत्र में बरसों से किराए और झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले मध्यम एवं निर्धनतम तबके के परिवारों के लिए वर्ष 2015 में आई जन आवास योजना सबसे बड़ा सपना लेकर आई थी। पर किसे पता था कि यह सपना हकीकत में बदलते बदलते सालों गुजार दे। करीब नौ वर्ष से अपने आवास की आस लगाए बैठे सैकड़ों परिवार को नगर परिषद ने एक बार फिर आस बंधाई है। सभापति अमृत कलासुआ ने आवास योजना के आवंटियों की शनिवार को नगर परिषद सभागार में बैठक ली तथा उन्हें हर हाल में दिवाली के पहले आवास की चाबियां सौंपने का दावा किया। हालांकि इस दौरान आवंटियों ने आवासों के मौजूदा हालातों तथा आ रही अड़चनों को लेकर आपत्ति भी जताई। डूंगरपुर नगर परिषद के माध्यम से वर्ष 2015 में मुख्यमंत्री जन आवास योजना लॉन्च की गई। योजना के तहत मध्यम एवं निर्धनतम तबके के परिवारों को रियायती दर पर फ्लैट्स देना तय किया। इसमें भारत सरकार से सब्सिडी के भी प्रावधान किए। इस पर तत्कालीन समय में आवास की आस में हजारों परिवारों ने आवेदन किए। योजना में दो कैटेगरी एलआईजी एवं ईडब्ल्यूएस के 360 फ्लैट्स बनाना तय करते हुए वर्ष 2017 में लॉटरी निकाली गई तथा आवंटियों को आवास की शर्तों के अनुसार राशि जमा करवाई। लेकिन इसके बाद से ही यह आवास बीरबल की खिचड़ी की कहावत को चरितार्थ कर रहे हैं। आवास के लाभार्थी नौ वर्ष से आवास का इंतजार कर रहे हैं। झुंझुनू जिले के घरेलू बिजली उपभोक्ताओं को राहत मिलने की उम्मीद बढ़ गई है। उपभोक्ताओं से लॉट बढ़ाने के नाम पर वसूली जाने वाली सिक्योरिटी राशि को एक बार आगामी आदेशों तक होल्ड कर दिया गया है। निगम की ओर से जिले में सभी प्रकार के उपभोक्ताओं को सिक्योरिटी राशि जमा कराने के लिए नोटिस देने की तैयारी पूरी कर ली गई, लेकिन अब अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड की ओर से नोटिसों को होल्ड कर दिया गया। इसके चलते उपभोक्ताओं को फिलहाल यह नोटिस राशि जमा नहीं करानी है। अधिकारियों की माने तो झुंझुनू जिले के पांच लाख घरेलू उपभोक्ताओं को नोटिस देकर सिक्योरिटी राशि वसूली जानी। निगम की ओर से करीब पांच लाख घरेलू उपभोक्ताओं को सिक्योरिटी राशि जमा कराने के लिए नोटिस जारी करने थे। नोटिस देने की प्रक्रिया को भी पूरा कर लिया, लेकिन अब आगामी आदेशों तक सिक्योरिटी राशि को होल्ड कर दिया गया है। कृषि उपभोक्ताओं के नोटिस पहले ही होल्ड कर दिए गए थे। ऐसे में घरेलू व कृषि उपभोक्ताओं को यह सिक्योरिटी राशि जमा नहीं करानी पड़ेगी। घरेलू व एग्रीकल्चर उपभोक्ताओं के अलावा अब सिर्फ बड़े उद्योग, मध्यम उद्योग, mixed load, non domestic, public street light, लघु उद्योगों को सिक्योरिटी राशि जमा करानी होगी। निगम की ओर से यह राशि आठ सौ रुपए से लेकर सात हजार रुपए तक है। तय समय में राशि जमा नहीं कराने पर कनेक्शन काटे जा सकते हैं। नोटिसों में मीटर के स्वीकृत लोड से कई गुना तक बढ़ाया गया है, जबकि उपभोक्ताओं की ओर से लोड बढ़ाने का कोई आवेदन नहीं किया गया है। इसको लेकर अधीक्षण अभियंता कार्यालय झुंझुनू के एओ ललित जोशी का कहना है कि नोटिस वितरित नहीं हुए थे। सब डिवीजन के सिस्टम पर ही सारी चीजें आती हैं। इस संबंध में लेटर आ चुका है। राजधानी जयपुर में दिवाली से पहले पुलिस कमिश्नरेट में बड़ा फेरबदल किया गया है। Jaipur police commissioner Biju George Joseph ने बत्तीस इंस्पेक्टर्स का तबादला करते हुए शहर के तेईस थानों के प्रभारी बदल दिए हैं। इनमें दो इंस्पेक्टर्स रिजर्व पुलिस लाइन भेजा गया है। त्योहारों से पहले किए गए इस फेरबदल को काफी अहम माना जा रहा है। आने वाले समय में दशहरा और दिवाली जैसे बड़े त्योहार आ रहे हैं। इस सूची के बाद अभी और भी तबादला सूची आ सकती है। पुलिस कमिश्नर बीजू जॉर्ज जोसेफ की ओर से जारी की गई तबादला सूची के अनुसार इंस्पेक्टर दलबीर सिंह फौजदार को श्यामनगर थाना प्रभारी लगाया गया है। वहीं देवेंद्र प्रताप वर्मा को रामगंज, पूनम चौधरी को विधायकपुरी, धर्म सिंह को आदर्श नगर, दिलीप खदाव को शास्त्री नगर और संग्राम सिंह को मालवीय नगर थाना प्रभारी लगाया गया है। इनके अलावा रतन सिंह चारण को कालवाद डीएच और लक्ष्मी नारायण को तुंगा थाना प्रभारी लगाया गया है। राजस्थान में हाल ही आई आईएएस अधिकारियों की तबादला सूची के अब आईपीएस अधिकारियों की तबादला सूची का बेसब्री से इंतजार हो रहा है, लेकिन आईपीएस की तबादला सूची से पहले जयपुर में निचले स्तर के अधिकारियों की नई फील्डिंग जमाई गई है। जयपुर पुलिस के बेड़े में किए गए इस आमूलचूल परिवर्तन के बाद ऊपर के स्तर पर भी तबादलों होने संभावित हैं। उदयपुर जिले में पैंथर आदमखोर हो गए हैं। उदयपुर में गुरुवार को शाम तक बीते 24 घंटों के भीतर पैंथर ने दो लोगों को अपना निवाला बना लिया। दो सप्ताह पहले भी पैंथर ने एक महिला को मार डाला। ये एक ही पैंथर है या फिर अलग अलग है, इसकी अभी तक पुष्टि नहीं हुई है। वन विभाग की टीमें आदमखोर हुए पैंथर को पकड़ने में जुटी है, लेकिन अभी तक उन्हें कोई सफलता नहीं मिल पाई। पैंथर्स की ओर से किए जा रहे अटैक से इलाके में खौफ का माहौल बना हुआ है। लोग मारे डर के कांप रहे हैं। जानकारी के अनुसार पैंथर ने पहला शिकार बुधवार शाम को गोगुंदा इलाके में नाबालिग लड़की को बनाया। पैंथर ने कक्षा नौ में पढ़ने वाली कमला गमेती को अपना निवाला बना लिया। कमला बकरियां चराने जंगल में गई, लेकिन वह शाम तक घर नहीं पहुंची। गुरुवार को सुबह जंगल में कमला का खून से लथपथ शव मिला। पैंथर ने कमला के दोनों हाथ खा लिए। उसके बाद पूरे इलाके में भय का माहौल हो गया। ग्रामीणों ने पुलिस और वन विभाग को इसकी सूचना दी तो वे मौके पर पहुंचे। इलाके के लोग इस घटना से उबर ही नहीं पाए थे। उससे पहले ही फिर से गोगुंदा इलाके में पैंथर ने शाम को एक युवक पर हमला कर उसे मार डाला। यह युवक गोगुंदा के भेवड़िया गांव का रहने वाला था। पैंथर ने उस पर जंगल से घर आते समय हमला किया। पैंथर के हमले में मारे गए युवक की पहचान खुमाराम के रूप में हुई है। पैंथर के हमले में खुमाराम की मौके पर हुई दर्दनाक मौत हो गई। इससे इलाके के लोग और खौफ में आ गए। वन विभाग की टीम ने आदमखोर पैंथर को पकड़ने के लिए पिंजरे लगाए हैं। उल्लेखनीय है, इससे पहले बीते आठ सितंबर को झाड़ोल इलाके में पैंथर ने एक महिला का शिकार कर लिया। यह महिला अपने पति के साथ जंगल में लकड़ियां लेने के लिए गई थी। वहां पैंथर उस पर हमला कर पहाड़ी पर खींच कर लिया गया था। बाद में उसने महिला को मार डाला। पैंथर ने इस महिला का सिर धड़ से अलग कर दिया था। उसके बाद से पैंथर को पकड़ने के प्रयास चल रहे हैं, लेकिन वह हाथ नहीं आ रहा है।